दोस्तों बात करें तो जो PUBG mobile है ना वो तो इंडिया में वापस आने वाला है। यहां तक कि Twitter पे ऑफिशियल अनाउंसमेंट हो गया, प्रेस रिलीज आ गया, आप लोगों को पता चल चुका है। लेकिन इसके बाद भी आपको काफी सारे सवाल है PUBG mobile से रिलेटेड जो कि लोगों के मन में है और सारे काफी सारे डाउट और कुछ प्रॉब्लम्स भी हो सकती हैं PUBG mobile से रिलेटेड। तो सारी बात इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो वीडियो अगर आप लोगों को हल्का सा भी पसंद आ रहा हो, कुछ भी इंटरेस्टिंग लगे तो वीडियो को लाइक कर लो, चैनल को सब्सक्राइब कर लो अगर अभी तक नहीं किया है तो। और सबसे पहले जो बात मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ ना कि मैंने आपको पिछले हफ्ते एक वीडियो में बताया था ना, एक टीजर आने वाला है जिसमें आपको इंडिया के पॉपुलर स्ट्रीमर्स देखने को मिलेंगे। उस टीजर को भी इंडिया में रिलीज किया गया। और बात बताऊं ना तो वो टीजर का सिर्फ एक फर्स्ट पार्ट है, इसके अलावा दो तीन पार्ट और आने वाले हैं। और इसके साथ ही मेन ट्रेलर भी आपको देखने को मिलेगा जहां पे आपको ऑफिशियल रिलीज डेट होती है गेम की वो देखने को मिलेगी। लेकिन मेन सवाल आता है कि आखिर ऑफिशियल रिलीज डेट जो गेम है वो आपको खेलने को कब मिलेगा। फिलहाल के लिए जो बोला गया था वो बोला गया था दिसंबर 2020 से पहले, लेकिन कुछ खबरों को सुनने में ये भी लग रहा है कि 2021 तक भी चीज़ डिले हो सकती है क्योंकि काफ़ी सारी अड़चने वगैरह भी आ रही हैं। तो होपफुली 2020 में आ जाए, दिसंबर में आ जाए, बहुत ही अच्छी चीज़ है। लेकिन 2021 जनवरी फरवरी तक भी टाइम लग सकता है। कुछ ऐसी खबरें भी हमारे सामने आई हैं। तो ये बात मैं लोगों को क्लियर कर देना चाहता हूँ क्योंकि काफ़ी सारे लोग हैं ना वो वेट कर रहे हैं कि PUBG mobile को किस तरीके से खेल लें। और इसके साथ एक इंपॉर्टेंट बात ये भी है कि PUBG mobile के अंदर अगर हम बात करें तो ये जो गेम है ना अभी के समय में सिर्फ प्ले स्टोर और एप्पल के ऐप स्टोर पे आएगा। और जो आप थर्ड पार्टी स्टोर देख रहे हो ना जहां पे आपको प्री रजिस्ट्रेशन देखने को मिल रहा है, सबके सब फेक है, इनमें से कोई भी रियल नहीं है। और जो ऑफिशियली जो गेम आएगा ना निकल के वो आपको गूगल के प्ले स्टोर और ऐप स्टोर पे देखने को मिलेगा। इसके बाद ये चीज़ कहीं नहीं आने वाली है, ये बात आप कान खोल के सुन लो। और इसके साथ ही बात करें तो ये आपको वही पुराना PUBG mobile नहीं होगा, इस गेम का नाम भी बदल गया और इस गेम का नाम होगा PUBG mobile India. Yes, ये आपको नया गेम देखने को मिलेगा, इसी नाम से नए लोगों के साथ देखने को मिलेगा। और इसी को ध्यान में रख के इंडिया स्पेसिफिक कुछ चीज़ें यहाँ पे देखने को मिलेंगी आपको। जैसे बात करें तो इंडिया रिलेटेड कुछ आउटफिट्स देखने को मिलेंगे यहाँ पे, कुछ कस्टमाइजेशन आपको इंडिया से रिलेटेड भी देखने को मिलेगा, थोड़ी इंडियन थीम भी देखने को मिलेगी। और एक सबसे इंपॉर्टेंट बात ये, जब भी आप मैच स्टार्ट करोगे, फ्रेश मैच स्टार्ट, तो जिस तरीके से आपका जो प्लेयर था वो बिना कपड़ों के आ जाता था, तो वैसे ही यहाँ पे ना आपको जो प्लेयर है ना वो पूरे कपड़ों के साथ दिखाई देगा शुरुआत से। इंटरनेशनल वाला जो PUBG रहता है ना वहां पे बिना कपड़ों के होगा, लेकिन यहाँ पे आपको पूरे कपड़ों के साथ दिखाई देगा। एक मेन चेंज ये होने वाला है। इसके साथ एक और चेंज ये होने वाला है कि यहाँ पे एक प्ले टाइम की लिमिट होगी। जिस तरीके से PUBG mobile का इंडिया में एडिक्शन बहुत तेजी से बढ़ रहा था ना, उसको ध्यान में रख के यहाँ पे डिसीजन ये लिया गया है कि लोगों की कंप्लेंट ज़्यादा ना आए और एडिक्शन को कंट्रोल करने के लिए यहाँ पे टाइम लिमिट वगैरह इस जैसी चीज़ें भी सेट की जाए, जिससे PUBG से रिलेटेड जो लोगों का जो एडिक्शन होता है ना वो कम किया जा सके। तो यानी कि जो डिजिटल वेलबींग चीज़ होती है ना उसे भी यहाँ पे इंप्लाई किया गया है। और इसी के साथ ही बात करें तो PUBG mobile में जब आप अपने पुराने यूजर आईडी से साइन इन करोगे ना तो आप लोगों को एक ऑप्शन देखने को मिलेगा कि आप अपना जो पुराना डेटा है वो माइग्रेट करना चाहते हो कि नहीं करना चाहते।
इसका मतलब है कि आपने पुरानी कोई भी आरपी खरीद रखी, कोई परचेज वगैरह कर रखी PUBG मोबाइल के अंदर, तो उसको माइग्रेट करने का भी आपको ऑप्शन दिया जाएगा यहाँ पे जब आप पहली बार इसमें साइन इन करोगे। तो ये भी काफ़ी इंटरेस्टिंग चीज़ है। अगर आप नई आईडी बनाओगे तो आपको ये ऑप्शन देखने को नहीं मिलेगा, लेकिन आप जिस तरीके से अगर पुरानी आईडी से ही साइन इन करते हो ना तो ये आपको चीज़ देखने को मिलेगी। ये बात यहाँ पे कंफर्म हो चुकी है। लेकिन इसके साथ ही एक और सबसे बड़ा सवाल आता है, वो आता है कि PUBG मोबाइल से रिलेटेड आज के फिलहाल के समय में हम सुन रहे हैं कि गवर्नमेंट इसे अलाउ नहीं करेगी, तो इस पर मैं थोड़ी रोशनी डाल देना चाहता हूँ। एग्जैक्टली जो न्यूज़ आई थी ना, ये आई थी काफ़ी रेप्यूटेड जो आपका न्यूज़पेपर है टाइम्स ऑफ इंडिया, उनकी तरफ से। अब बात करें, उन्होंने गवर्नमेंट ऑफिशियल्स को पूछा। अब गवर्नमेंट ऑफिशियल्स ने बोला कि PUBG मोबाइल को वापस लाने का कोई प्लान नहीं है, क्योंकि बात यहाँ पे ये कि उन्होंने PUBG मोबाइल के बारे में पूछा था, PUBG Mobile India के बारे में नहीं पूछा था। PUBG मोबाइल एक सेपरेट चीज़ है जिसे टेंसेंट ने बनाया था और टेंसेंट उसे इंडिया में ऑपरेट करती थी, और टेंसेंट का जो चाइनीज कनेक्शन था ना, इसलिए उसको ध्यान में रख के उसे बैन किया गया था। लेकिन अब जो PUBG Mobile India है, यहाँ पे वो टेंसेंट का यूज़ नहीं कर रहे हैं, यहाँ पे क्राफ्टन कंपनी खुद आके पब्लिश कर रही है गेम को, और ये इंडिविजुअली एक नए तरीके से जो गेम है ना वो उस तरीके से स्टैब्लिश होगा। तो यहाँ पे बैन अनबैन की बात नहीं होती है, यहाँ पे बात यह कि जो पुराना गेम है वो तो बैन रहेगा ही रहेगा, लेकिन यहाँ पे आपको एक नया गेम देखने को मिलेगा जिसका नाम होगा PUBG Mobile India. लेकिन एक बात यह भी आती है कि क्राफ्टन मोबाइल के अंदर टेन परसेंट टेंसेंट का भी जो शेयर होता है वो है, यानी कि टेन परसेंट क्राफ्टन को ओन करती है टेंसेंट कंपनी। तो इसको मैं क्लियर कर देता हूँ एग्जैक्टली क्या काफ़ी सारी बड़ी बड़ी कंपनीज में स्टेक होते हैं और गवर्नमेंट सिर्फ इस बेसिस पे डिसीजन नहीं ले सकती कि एग्जैक्टली इस कंपनी के अंदर जो स्टेक है वो किसी चाइनीज कंपनी के। एक काफ़ी अच्छा एग्जांपल है, अगर PUBG बैन हुआ था तो इस हिसाब से कॉल ऑफ ड्यूटी मोबाइल और यहाँ तक कि फोर्टनाइट को भी बैन करना चाहिए, क्योंकि एपिक के अंदर भी टेंसेंट की पार्टनरशिप हो रखी है। यहाँ तक कि इस लॉजिक के हिसाब से पेटीएम को भी बैन करना चाहिए, लेकिन आपको देखने को मिलता है पेटीएम के अंदर भी चाइनीज इन्वेस्टर ने पैसा डाल रखा है, तो इस टाइप की चीज़ें अलग हो जाती है। तो देखा जाए तो डायरेक्टली जो चाइना की तरफ से जो ऑपरेशन देखने को मिलता था PUBG मोबाइल के अंदर, तो वो पूरा चाइनीज था और डायरेक्ट चाइना से चीज़ें ऑपरेट होती थी, ये ध्यान में रख के उसे बैन किया गया था। लेकिन अब जो PUBG Mobile India होगा, अगर वो गवर्नमेंट को कन्विंस कर देते कि हम माइक्रोसॉफ्ट अजूर का यूज़ कर रहे हैं, सिक्योरिटी सर्विस प्रोवाइड कर रहे हैं और जो सर्विस है उन्हें हम इंडिया में ही ऑपरेट करेंगे और इंडिया में ही जो इंडियन यूजर का डेटा वो इंडिया से बाहर नहीं जाएगा, तो डेफिनेटली चीज़ देखने को मिलेगी। और वैसे सच बात बताऊँ ना, तो इस तरीके से कोई भी कंपनी अगर गेम लेके आना चाहती है ना, तो उसे दोबारा से गवर्नमेंट से परमिशन लेने की जरूरत नहीं है, क्योंकि जो चीज गेम उन्होंने बैन किया था ना वो टेंसेंट ने बनाया था, वो गेम कंप्लीटली अलग था। अब आपको एक नया गेम देखने को मिलेगा। वेल, उसी गेम का एक मॉडिफाइड वर्जन देखने को मिलेगा, लेकिन एक नए नाम से, जिसका नाम होगा PUBG Mobile India. तो बात करें तो इस गेम से रिलेटेड अभी आपको टीजर देखने को मिला है, शायद एक दो टीजर और देखने को मिलेंगे, फिर एक ट्रेलर भी देखने को मिलेगा और फिर आपको पूरी पिक्चर देखने को मिलेगी। That's it. लेकिन हाँ, काफी अच्छे काम किया उन्होंने। यहाँ पे अभी हाइप बिल्ड करने की कोशिश की जा रही है, लेकिन आप ऐसे ऐसे एक्सपेक्ट नहीं कर सकते कि आपको बहुत ही जल्दी देखने को मिलेगा। फिलहाल के समय में आप लोगों से ये बोलना चाहता हूँ, आप लोग वेट करते रहिए, दिसंबर के एंड में ही ये चीज़ आपको देखने को मिलेगी अगर मिलने वाली होगी तो, नहीं तो ये हो सकता है ट्वेंटी तक डिले, क्योंकि जो PUBG Mobile जैसा गेम होता है ना, इतने सारे कॉम्प्लेक्स मैकेनिक्स वगैरह डाला, इतनी सारी चीजें एक मोबाइल फोन के गेम के अंदर डालना और दोबारा से काफी सारी चीजें रिक्रिएट करना, वो इतना आसान नहीं होता। क्योंकि उन्हें भी मालूम है कि जिस दिन PUBG Mobile वो रिलीज करेंगे ना, उस दिन सर्वर पे इतना लोड आने वाला है जिसे उन्हें हैंडल करने के लिए तैयार रहना है। तो जो लॉन्च डे है ना, उसके लिए वो तैयार रहना चाहते हैं। तो डेफिनेटली मेरा आप लोगों से सजेशन है कि आप थोड़े दिन वेट कीजिए, आपको ऑफिशियली एक ट्रेलर और ऑफिशियल रिलीज डेट आपको बहुत ही जल्दी सुनने को मिलेगी। So stay tuned for that. और बाकी अगर आपको वीडियो अगर पसंद आ रहा हो, इस टाइप से रिलेटेड और भी काफी अमेजिंग कंटेंट को एंजॉय करना चाहते हो, चैनल पे बहुत सारे अमेजिंग चीजें, तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियो को लाइक करो। थैंक यू आपको वीडियो देखने के लिए। आप सुनते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Good bye.